तेईस साल की Brooklinn Khoury अमेरिका की एक जानी मानी और खूबसूरत मॉडल है। ब्रुकलिन अपनी कजिन के साथ टहलने के लिए अपने Pitbull Dog को बाहर ले जा रही थी। तीनों सड़क पर टहल रहे थे। कुत्ता बैठ गया और ब्रुकलिन ने कुत्ते को थपथपाया। अचानक कुत्ता उछला और ब्रुकलिन के होठों को काट लिया। कुत्ता काफी देर तक ब्रुकलिन के होठों पर लटका रहा और वह मदद की गुहार लगाती रही। Pitbull ने उसकी नाक और उसके पूरे ऊपरी होठ के हिस्से को फाड़ दिया था। ब्रुकलिन का काफी खून बह रहा था और उसे तुरंत अस्पताल ले जाया गया। इंस्टाग्राम पर ब्रुकलिन ने बिना ऊपरी होठ और खून बहते हुए अपनी एक तस्वीर पोस्ट की। ये कोई हालिया घटना नहीं है, ये 2020 में हुआ था। घटना के बाद जब उसने खुद को फोन की स्क्रीन पर देखा तो उसके होश उड़ गए। उसने फोटो को सेव कर लिया था और अब इसे इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर रही है। ब्रुकलिन ने कहा कि नाक के एक हिस्से और ऊपरी होठ के बिना वह एक अजनबी की तरह महसूस कर रही थी। जब उसने खुद को आईने में देखा तो उसे विश्वास नहीं हुआ, क्योंकि वह पहले की तुलना में बिल्कुल अलग दिख रही थी। वह तबाह हो गई थी। ब्रुकलिन कई डॉक्टरों के पास गई और उनमें से कोई भी उसके होठों को पहले की तरह फिर से बनाने में मदद नहीं कर सका। जब वह बाहर होती थी तो लोगों द्वारा उसे घूरने से वह असहज हो जाती थी। संयोग से कोविड महामारी का समय था और वह घर पर थी और उसे बाहर मास्क पहनना पड़ता था, लेकिन इससे पहले उसे कटी हुई नाक और होठ के साथ बाहर जाने में शर्मिंदगी महसूस होती थी। हालांकि मास्क से कोई उसकी चोट को नहीं देख सकता था। जब मास्क पहनने की अनिवार्यता हटा दी गई तो ब्रुकलिन को असहज महसूस हुआ कि लोग उसे फिर से घूरेंगे। वह दो साल तक पीड़ित रही और अपना चेहरा फिर से बनाने चाहती थी, लेकिन कोई भी डॉक्टर मदद नहीं कर पाया। उसने बहुत कुछ सहा था। फिर वह एक डॉक्टर से मिली जिसने उसे बताया कि उसके चेहरे को पहले जैसा बनाना संभव है। ब्रुकलिन की छह surgery हुई, जिनमें से कुछ उसे नया ऊपरी होठ देने के लिए 20 घंटों तक चली।
डॉक्टरों ने पूरी तरह कार्यात्मक नया ऊपरी होठ बनाने के लिए उसकी बांह से त्वचा और नसों को लिया। उसे कई दिनों तक अस्पताल में रहना पड़ा। कितनी मजबूत लड़की है। उसने अपनी तस्वीरें इंस्टाग्राम पर पोस्ट की। वह कितनी प्रेरणादायक है। उसने हर surgery के बाद अपनी तस्वीरें पोस्ट की। वह सचमुच अविश्वसनीय है। हमले के बाद ब्रुकलिन मुस्कुरा नहीं सकती थी क्योंकि ऊपरी होठ और नाक फट गए थे। चोट के कारण उसे कई समस्याओं का सामना करना पड़ा। उसके बावजूद उसने धैर्य बनाए रखा। वह अपने परिवार के समर्थन और उत्साहजनक शब्दों के लिए आभारी थी, जिन्होंने उसे अपने बारे में आश्वस्त होने में मदद की। अब दो साल की पीड़ा के बाद वह बिना मास्क के दुनिया का सामना करने के लिए तैयार है। पिछले दो वर्षों के अनुभव के साथ अब वह आश्वस्त है और अपने चेहरे को लेकर शर्मिंदा नहीं है। उसने दूसरों को खुद पर शर्म ना करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए इंस्टाग्राम पर संदेश पोस्ट किए हैं। वह अन्य महिलाओं को प्रोत्साहित करती है कि उनके साथ क्या हुआ, उसे वे स्वीकार करें और उसके बारे में बात करें। वह अपने अनुभवों के बारे में बहुत बताती है। इस महीने के अंत में उसकी एक और surgery होने की उम्मीद है। Surgery ने उसके ऊपरी होठ को पूरी तरह से फिर से बना दिया है। उसे विश्वास नहीं हो रहा है कि वह एक बार फिर मुस्कुरा सकती है। उसका चेहरा पूरी तरह बदल गया है। ब्रुकलिन अपने ट्रांसफॉर्मेशन को सोशल मीडिया पर शेयर करती रहती है। लोगों ने उसके धैर्य की सराहना की है। जो आपके साथ हुआ है उसे स्वीकार करें। किसी को सिर्फ इसलिए बदसूरत ना कहे क्योंकि वह अलग दिखता है। हम सभी ईश्वर द्वारा बनाए गए प्राकृतिक प्राणी हैं और हर कोई सुंदर है। हम सभी सुंदर हैं और चाहे हमारे साथ कुछ भी हो, हमें सकारात्मकता फैलानी चाहिए ताकि व्यक्ति बेहतर महसूस करे। यदि आप शर्मिंदा महसूस करेंगे तो अधिक लोग आपका उपहास करेंगे और आप पर अत्याचार करेंगे। अगर आप आत्मविश्वास से भरे रहेंगे तो लोग अपने आप ही अपनी सोच बदल लेंगे।